दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं thirteen cross fifty house plan की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, बहुत ही बेहतरीन सा मॉडल आप देख पा रहे होंगे। पूरा मॉडल हम डिस्कस करेंगे बारी बारी से, तो बने रहे इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन छागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों, जो आज का मॉडल है एक यूनिक प्लान है। फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो आपको एक बेहतरीन सा मिलता है। आपको मैंने तेरह बाई पचास फीट में एक फ्रंट में दुकान मतलब कि शॉप भी क्रिएट करके दी है, उसी का आप शटर देख पा रहे होंगे, गेट वगैरह। और डिज़ाइन की बात करें, फ्रंट एलिवेशन की बात करें, फ्रंट लुक की बात करें तो आपको यूनिक और मोस्ट ब्यूटीफुल देखने को यहाँ पर मिलता है। इसी मॉडल को पूरा डिस्कस करेंगे बारी बाई बारी से। और मैं बता दूं आपको ये थ्री साइड क्लोज्ड है, फ्रंट में ही ओपन है और चारों तरफ से आपका ये क्लोज्ड है मकान है। और यहाँ पर मैंने जो फ्लोर क्रिएट किए हैं वो ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर क्रिएट किए हैं। सेकेंड फ्लोर पर जो क्रिएट किया है वो गुमटी और रेलिंग सिर्फ क्रिएट किया है। इस मॉडल का जो पूरा लुक है वो मैं आपको जूम करके दिखाना चाहूँगा, जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिल जाए, एक डेकोरेशन टाइप सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाए। ये कुछ मैंने एक्स्ट्रा मटेरियल्स भी एज अ डिजाइनिंग के पर्पज़ से यूज किए हैं, आप देख पा रहे होंगे। तो ये पूरा इसका फ्रंट एलिवेशन है जो मैंने आपने देखा। और अब मैं इसे बारी बारी से डिस्कस करूंगा इसका ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें इसके ग्राउंड फ्लोर की, तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है जिसमें आप देख पा रहे होंगे स्टेयर्स हैं दोनों तरफ। ये आपका जो दिख रहा है जाली टाइप का एक शटर है, यहाँ पर शॉप मैंने क्रिएट की है फ्रंट में, जिससे आप अगर दुकान भी रखना चाहते हैं फ्रंट में दुकान रख सकते हैं। ये मेन डोर है जहाँ से आप एंट्री करेंगे। जैसे हम मेन डोर से एंट्री करते हैं तो ये आपकी गैलरी गई है अंदर जाने के लिए। ये आपकी शॉप है, शॉप में मैंने एक बाहर से शटर और अंदर से डोर दिया है, साथ साथ विंडो भी दिया है पीछे के लिए। तो ये आपकी दुकान हो गई। गैलरी के माध्यम से आप जैसे आते हैं, गैलरी आपका लगभग चार फीट का है अप्रॉक्स में। फिर आपको स्टेयर्स मिलता है और स्टेयर्स के नीचे ही लिविंग एरिया मिल जाता है, क्योंकि स्टेयर्स जो मैंने क्रिएट की है वो दो बार टर्न होना पड़ेगा आपको, जिससे आपका स्पेस नीचे यूटिलाइज हो जाएगा और एक लिविंग हॉल टाइप का भी यहाँ पर एरिया मिलता है। इसका फिर से अब जैसे आगे बढ़ते हैं तो आपको एक बड़ा सा बेडरूम मिलता है, इसका डोर स्टेयर्स की तरफ है, लिविंग हॉल की तरफ है। विंडो की बात करें तो मैंने गैलरी से ग्लास का विंडो दिया है जो आप देख पा रहे होंगे। तो अब इसके पीछे जस्ट और जाते हैं फिर आपको ओपन स्पेस मिलता है देखने को। और अगर हम बात करें ये गैलरी के जस्ट सामने आपको ओपन किचन मिलता है, जिसमें मैंने डोर नहीं दिया, अगर आप देना चाहते तो दे सकते हैं। उसके जस्ट बगल में लेट एंड बाथ दिया है, तो बड़ा सा लेट बाथ इसलिए मैंने तेरह बाई दस फीट में लेट एंड बाथ और किचन क्रिएट किया है, जिससे आपको इनकी प्रॉब्लम्स ना हो। तो सबसे पीछे लेट एंड बाथ और किचन, फिर आपका ओपन स्पेस, फिर बेडरूम, फिर स्टेयर्स, फिर आपका एक शॉप देखने को मिल जाता है ग्राउंड फ्लोर पर।
तो तेरह बाई पचास फीट में ये पूरा ग्राउंड फ्लोर जो मैंने बताया और फ्रंट एलिवेशन की बात करें वो मैंने स्टेयर्स वगैरह से सबको डेकोरेट कर दिया है। अगर हम बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर की, तो फर्स्ट फ्लोर का इसका यूनिक डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है स्टेयर्स के माध्यम से जैसे आएंगे। तो पीछे की बात करें तो वही लेट एंड बाथ और किचन मिलता है। और ये ये जो आप स्टेयर्स देख रहे हैं दोस्तों, ये फ़िलहाल गलती से लग गया है, यहाँ पर स्टेयर्स नहीं है, ये कहीं ओपन एरिया है। इसके बाद आपको एक बेडरूम यहाँ पर देखने को मिलता है, ये बेडरूम, और फिर आपका स्टेयर्स देखने को मिलता है। जो नीचे शॉप था, जो आप शॉप देख पा रहे होंगे, वो एरिया कवर्ड होके अब यहाँ पर एक बेडरूम बनकर आ जाता है। ये आपका जो शॉप था वो एक बेडरूम का काम करेगा और यहाँ से शॉप हट जाएगी फर्स्ट फ्लोर से, आपका बेडरूम बन जाएगी। तो ओवरऑल यहाँ पर दो बेडरूम मिल जाएंगे आपको, किचन, लेटरिन, बाथ वगैरह। इसके बाद ये बालकनी आपको देखने को मिलती है तीन फीट की, जो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इसके बाद ये रेलिंग जो मैंने बताया है, साइड में साइड से क्लोज किया है और ये अलग टेक्सचर दिया है, यहाँ पर डोर डोर दिया है, इससे आप रेलिंग से आ पाएँ, बालकनी में आ पाएँ। और बालकनी का लुक के लिए मैंने कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा यहाँ पर क्रिएट की हैं। ये देखिए, देख पा रहे होंगे विंडो टाइप का राउंड कलर का, ये सिर्फ डिजाइनिंग के पर्पज़ है, जिससे आपके घर को एक बेहतरीन सा लुक मिल सके। तो ये तो हो गई फर्स्ट फ्लोर की बात और ग्राउंड फ्लोर की बात। अब हम बात कर, बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो स्टेयर्स के माध्यम से जैसे आप ऊपर आते हैं तो मैंने स्टेयर्स को ढकने के लिए गुमटी क्रिएट की है। इस दरवाजे से आप छत पर आ जाएंगे, जो कि साढ़े तीन फुट का चारों तरफ बाउंड्री। और फ्रंट की बात करें तो ये आपको रेलिंग देखने को मिलता है एक स्टाइलिश सा। और ये ये जो आप छत टाइप का देख रहे हैं ये, तो ये डिज़ाइनिंग के पर्पज़ से मैंने क्रिएट किया है। ये आप पिलर टाइप के छोटे छोटे देख रहे हैं, ये भी डिज़ाइनिंग के पर्पज़ से मैंने चीज़ें क्रिएट की हैं। तो तेरह बाई पचास फीट में आपको बेहतरीन का बेहतरीन सा फ्रंट एलिवेशन, बेहतरीन सा मॉडल विथ शॉप देखने को मिल जाता है। अगर आप शॉप नहीं रखना चाहते हैं फ्रंट में तो आप उसे बेडरूम में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। तो मॉडल कैसा लगा, वीडियो कैसा लगा और इसका फ्रंट एलिवेशन कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। कोई भी अगर आप घर बनवाना चाहते हैं तो मैंने पेड सर्विस स्टार्ट की है, आप हमें कांटेक्ट कर लें, नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ पर हमें कांटेक्ट करें। मैं आपसे बात करूँगा, आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग हाउस क्रिएट करूँगा। लेकिन वहाँ ध्यान ये रखना है कि आपको पेमेंट फिफ्टी परसेंट एडवांस देना होता है। तो अगर इस घर की कॉस्ट की बात करें, कॉस्ट कितना लगेगा, बनवाने में खर्च कितना आएगा, इसे फाइंड आउट करना चाहते हैं तो आप हमारे small house plan एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिलता है, उसके माध्यम से भी उसे डाउनलोड कर पा सकते हैं। तो ये मॉडल कैसा लगा, वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। सस्ता वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। कोई भी डाउट है तो कमेंट करके जरूर पूछें। Thanks for watching.